हेलो फ्रेंट्स कैसे हो आप आशा है कि आप सब ठीक होगे फ्रेंट्स आज तर आपने भिंडी बहुत खाई होगी और दही वाली भिंडी भी बहुत खाई होगी तो फ्रेंट्स आज हम आपको बताएंगी आलू और भिंडी की सब्जिक इस तरह और कैसे बनाए जाते हैं ज अब पहले मैंने अपनी भिंडियों को अच्छे से वाश कर लिया था उसके बाद सुखे कपड़े से अच्छे से पोच के तब लिया हुआ है आप इसी पर कर लिजिए गा तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में उसके लिए मैंने अपनी कढ़ाई अपनी गैस पर रख ली है और भिंडी को अगर आप सर्सो के तेल में बनाएंगे तो काफी स्वादिश्ट और चिपन कर तेयार होगी तो फ्रेंड्स मैंने इसमें वन स्पून सर्सो का तेल डाल दिया है यह कोड़ा सा नमक जिसने की जो मस्टेड ओल की हलकी सी महक होती है वो ना रहे इसमें आप वन पेंच इसमें नमक जरूर डालें और अब मैं इसे अच्छी से मिक्स कर लूँगी तो देखिए इसमें काफी अच्छी तरीके से भाप बन चुकी है और यह काफी अच्छी से गर करेंगे और अब इसमें डालेंगे हम अपने क्याज जो कि मैंने मोटे काट रखे हैं और इन्हें अच्छी से हम हिला लेंगे अब इसमें हम डालेंगी हाफटी स्पून हल्दी पौडर स्वादर नुसार लालमेश पौडर यह मैंने लहसुन का पेस्ट लिया हुआ है यह आप चाहो तो जीरा डालने के बाद डाल सकते हो लेकिन मैं अब इसे अब डाल रही हूं यह है ओनेस में काफी अच्छी तरीक Photo치. तुर देखिए हमारी ओनियंस हलके हलके पक चुके हैं अब इसे कंड़ेंगी हमारे डालेंगे अलू क्योंकि अलू हमारी थोड़ी लीट सकते हैं भिंड़ी से और बिंड़ी जल्दी पक जाती हैं तो लिंकिए के लिए आपको इसी तरह फ्लेम पर फकाना है वरना नीचे की तरह लग जाएंगे और जल जाएंगे तो आपको इसी तरह पकने के लिए छोड़ देना है और मैं इस पर लेड लगा ताकि आराम से पक जाएं तो फ्रेंट्स एक बार हम इसे चेक कर लेते हैं तो देखी यह हलके हलके पक रहे हैं आपको इसे तरह फ्राइए करना इसमें पाने बिल्कुल नहीं डालना है क्योंकि हम मसाला भिंटी बिल्कुल सुखी बनाएंगे तो अब हम थोड़ी देर के लि इसे चेक करूंगे तो देखी हमारे आलू कच्पके हो चुके हैं आपको इसे हाफ पकाना है मैं इसमें से एक आपको तोड़की दिखा रही हूं देखे यह पक चुके हैं अब इसी कंडिशन में हम इसमें डाल देंगे अपनी भिंडी भिंडी बहु जल्दी पक जाती है तो देखे अब मैं इसमें भिंडी डाल दी है और इसे उपर नीचे अपने मसाले को भी लाकर इसमें मिक्स कर दूँगी तो देखे अब मैं तीन से चार मिंट के लिए इसी छोड़ दूँगी ताकि हमारी भिंडे भी अच्छे से पक जाए और इसे ढग दूँगी तो देखे अब मैं इसे ओपन करके देख लेते हूं क्योंकि 10-15 मिंट हो चुकी है तो देखे आप देख सकते हो हमारी भिंडी क काफी अच्छे से फ्राई हो चुकी है तो इसे मैं अच्छे से इला लूँगी ताकि नीचे की तरफ बिल्कुल ना लगी तो देखे दो से तीन बार मैंने बीच में इसमें संभाल लिया था तो इसमें आपको सिर्फ 10-15 मिंट लगेंगी बनाने में तो आप इजली इस तर वीट्रो ग्रत्रा लगेंगी में यड़ित रिफला रहे यह मैं इसमें कर दी उ 17 को आपनी बड़ना तयार ली है अब इसे हम एक पलेट में सरू करेंगी तो मैंने यह पैड लेली हैं और इसी में अपनी बंडि में निकाल लूँगी इस भिंडी को आप पराठो के साथ या रोटी के साथ या फिर पूड़ी के साथ एंजोई कर सकते हो यह खाने में बहुत स्वादिश्ट और अच्छे बिनकर तयार हुई इसे आप एक बार जरू ट्राइ कीजिएगा तो अपके पास जो भी मसाले हो आप अपनी भिंडे की सब्जी में जरू डालीएगा हमारी लाजवाब वो टैस्टे भिंडी बनकर तयार हो चुकी है तो देखिए फ्रेंच आप देख सकते हैं हमारी मसाले दार भिंडी कितनी बढ़िया और कितनी अच्छी दिख रही है दि या फिर पूरी के साथ एंजोई कर सकते हो या फिर स्वेक की टाइम आप टीफिन में भी से डाल सकते हो फ्रेंच ये आलू और भिंडी हमारी बनकर तयार हो चुकी है इसे आप एक बाद एंजोई जरू करना तो फ्रेंच अगर आपको हमारी वीडियो पसंदा आए तो हमा कि बाद टार कुकी हमारी वीडियो डिर भीडो फिता है वी एंजोई को जिएम वीडियो चबाने जार कार घुकी है कि बादे टी Mooiण डेकर बात्यार है